इस्राइल और हमास की जंग जैसे जैसे आगे बढ़ रही है ये उतने ही घातक और विनाशकारी हो गई है इस्राइली सेना को दो फ्रंट पर मोर्चा समालना पड़ रहा है जिससे उनकी मुश्किले काफी बढ़ी है लेकिन फिर भी नेतन्याहों की ब्रिगेड मजबूती से डट कर हमास और उसके प्रतिरोधी गुटों का सामना कर रही है एक तरफ यमन का हूती है जो इस्राइल और उसके समर्थन वाले देशों के मालवाग जहास के लिए नासूर बन गया है वहीं दूसरी और लेबनान का हीजबुला भी इस्राइली सेना के लिए बड़ी मुसीबत बना हुआ है हीजबुला लगातार इस्राइल के उत्री हिस्से पर हमला कर उसे दहला रहा है हिजबुला के तावड़तोर रॉकेट, मिसाइल और ड्रोन हमलों से इसराइल में तनाव चरम सीमा पर है हिजबुला की ड्रोन आर्मी ने इसराइली डिफेंस सिस्टम आयरन डोम की नाग से नीचे से निकल कर इसराइल के कबजे वाली गोलान हाइट्स की काटजरिन बस्ती पर अटैक करके पूरे इलाके को दहला दिया इसे हिजबुला का नितन्याहू के देश पर अब तक का सबसे बड़ा हमला माना जा रहा है हिजबुला आये दिन अपने जोरदार हमलों से इसराइल की डिफेंस सिस्टम को हर रोज चुनोती दे रहा है और इसी कड़ी में एक बार फिर हिजबुला ने फिलिस्तिनी लोगों के समर्थन में और लेबनान के शेहरों पर इसराइली आकरमड के जवाब में कई हमले किये इन हमलों को लेकर हिजबुला की मीडिया यूनिट ने अलग-अलग बयान जारी किये हैं और साथ ही कई हमलों के फुटेज सोशल मीडिया पर साज़ा भी किये हैं हिजबुला ने किरियत शमोना पर रॉकेट से हमला किया और इसके साथ ही इसराइल के करीब 14 सैन ने ठिकानों पर भी हमला किया लिबनान के शेत्रों पर इसराइली आकरमड के जवाब में किये गए शुरुवाती हमले में हिजबुला के लड़ाकों ने खतरनाक हतियारों के साथ एर ट्रैफिक कंट्रोल मेरोन सैन ने अड़े पर हमला किया और मेरोन बेस पर लगे स्पाई वेर को नश्ट कर दिया उसके बाद ठीक 9 बचकर 40 मिनट पर हिजबुला की तोब खाना यूनिट ने अल मली किया सैन इस्थल पर गोला बारी की इसके साथ ही प्रतिरोद ने इसराइल के कबजे वाले कफार चौबा हिल्स में रुईसात अल आलम सैन ने स्थल पर भी हमला किया हिजबुला ने कबजे वाले कफार चौबा हिल्स में इसराइली संपत्यों पर हमला शुरू किया और इस बार अल सुमक का सैन ने बेस को निशाना बनाया प्रतिरोद ने लेबनानी शहरों और नागरिकों पर इसराइली हमलों का जवाब इन जयतिम बेस पर हमला करके भी दिया फिर ठीक शाम 6 बचकर 10 मिनट पर प्रतिरोद ने मेटूला सैन ने बेस पर हमला किया जिसमें इसराइली सैनिकों को निशाना बनाया गया बता दे कि हिजबुला का ये हमला इस्राइली हमले के जवाब में था जहां इस्राइल ने दक्षुडी लिबनान में हवाई हमला करके कम से कम छै लड़ाकों को मार गिराया और इस हमले में एक बच्चे की भी मौत हुई इस्राइली सेना लेबनान की दक्षडी सीमा पर इरान समर्ते थे घुल्ला के साथ गोली बारी कर रही थी और दोनों एक दूसरे पर भैंकर तरीके से हमलावर थे एक रिपोर्ट में दावा किया गया कि दक्षडी लेबनान के शहर मेस अल जबल में तायर हर्फा पर इसराइली हमलों में चार हिजबुला लड़ाके मारे गए एतरून के बाहर एक अलग हमले में एक और लड़ाका मारा गया लेकिन ये तुरंत इसपश नहीं हो पाया कि लड़ाका हिजबुला का सदस्य था या नहीं हालाकि इसराइल ने दावा किया है कि आईता में मारे गए लड़ाके की पहँचान मुहम्मद नजीम के रूप में की गई है इसराइली सेना ने कहा कि उसने आईता में नजीम को निशाना बनाया क्योंकि वो हिजबुला की रॉकेट और मिसाइल यूनिट का सदस्य था झाल